नमस्कार बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्व इकोनॉमिक्स जो आज आर्ट्स वालों का एग्जाम हुआ है बच्चों, उसके answerkey को देखेंगे। तो साथ ही साथ आप लोग मिलाते चलिए और लास्ट में कमेंट करके बताइए कि 40 में से कितना मार्क्स आप सभी का आ रहा है, क्योंकि जितना मैंने पढ़ाया था उतना ही आया है, उससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं आया हुआ है। ठीक है बच्चों, तो चलिए हम लोग देखते हैं आज के प्रश्नों को। देखिए पहला प्रश्न था अर्थशास्त्र का जनक कौन था, और मैंने बताया था कि आपको यही पहला प्रश्न रहने वाला है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एडम स्मिथ। अर्थशास्त्र का जनक एडम स्मिथ को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, किसके अनुसार अर्थशास्त्र मानव कल्याण का विज्ञान है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मार्शल के अनुसार। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन उत्पत्ति का साधन नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मुद्रा। मुद्रा आपका उत्पत्ति का साधन नहीं है। ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्याएं कौन सी है, तो ये सभी आपकी केंद्रीय समस्याएं हैं बच्चों। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, पांचवां प्रश्न है आपका, किस प्रकार की अर्थव्यवस्था में कीमत तंत्र के आधार पर निर्णय लिए जाते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पूंजीवादी। किस प्रकार की अर्थव्यवस्था में, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए बच्चों जो मैं बता रहा हूं वही आपका करेक्ट आंसर, ठीक है। यहाँ पे जो टिक लगा हुआ है उस पर आप लोग ध्यान मत दीजिए, क्योंकि क्वेश्चन किसी ने और ने भेजा है, बच, कोई बच्चा ने क्वेश्चन भेजा है, ठीक है, तो उस पर आप लोग ध्यान मत दीजिए, जो मैं बता रहा हूं उस पर ध्यान दीजिए। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, उस वक्र का नाम बताइए जो आर्थिक समस्याओं को दर्शाता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, उत्पादन संभावना वक्र। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, गोसेन का प्रथम नियम कौन सा है, तो इसका राइट आंसर होगा सीमांत उपयोगिता का ह्रास नियम, ये आपका पहला नियम है, और सम सीमांत उपयोगिता का नियम ये आपका दूसरा नियम है बच्चों, ठीक है। तो पहला नियम आपका कौन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तो सीमांत उपयोगिता है, तो क्या होती है सीमांत उपयोगिता, जीरो होता है, शून्य होता है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए कीमत या बजट रेखा की ढाल होती है तो कैसा होता है, ऋणात्मक ढाल होता है, और पी एक्स वाई बटा पी एक्स बटा पी वाई होता है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा बच्चों। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, उपयोगिता का क्रमवाचक सिद्धांत किसने दिया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हिक्स एवं एलन ने। देखिए बच्चों ये क्वेश्चन आपका साइंस और कॉमर्स वाला में भी आया हुआ था। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा, हिक्स एवं एलन। उसके बाद देखिए सीमांत उपयोगिता का नियम का प्रतिपादक कौन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गोसेन। अभी गोसेन का नियम पढ़े ना, पहला नियम था ये सीमांत उपयोगिता का ह्रास नियम। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा गोसेन बच्चों। उसके बाद देखिए बारहवां प्रश्न था, मांग वक्र किस ढाल सामान्यतः ढाल होती है, तो कैसा ढाल होता है, बाएं से दाएं और नीचे की ओर होता है, इस प्रकार से होता है कि नहीं, तो ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा बच्चों। उसके बाद देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, मांग फलन को किस समीकरण के द्वारा दर्शाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, चौदह नंबर का प्रश्न है, मूल्य वृद्धि से ग्रिफिन वस्तुओं की मांग क्या होती है? बढ़ जाती है। देखिए ग्रिफिन वस्तुओं का एग्जांपल आपको दिए थे मास्क। देखिए मास्क का क्या हुआ, मांग भी बढ़ा और दाम भी बढ़ते जा रहा था कोरोना में, क्या? तो ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए सारा पढ़ाया हुआ है हुआ है बच्चों। पंद्रह नंबर का प्रश्न है, मांग में कमी के क्या कारण है? तो क्या कारण है? ये सभी कारण है मांग में कमी के कारण, इसलिए इनमें से सभी इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए सोलह नंबर का प्रश्न है, मांग की लोच मात्रात्मक है कि गुणात्मक है? तो ये मात्रात्मक है बच्चों, ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। देखिए निकालते थे मांग की लोच बराबर जीरो पॉइंट आठ, एक पॉइंट छह निकालते थे कि नहीं निकालते थे? तो मात्रात्मक है, ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। जो पढ़ाया है वही आया हुआ है। देखिए अगला क्वेश्चन है, विलासिता वस्तुओं की मांग होती है तो क्या होती है? ये पूर्णतः बेलोचदार होती है। मांग की लोच क्या होती है? पूर्णतः बेलोचदार होती है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए अठारह नंबर का प्रश्न है, आवश्यक वस्तुओं की मांग की लोच होती है तो क्या होती है? इकाई से कम होता है बच्चों। यहाँ टिक लगाए तो मत ध्यान दीजिए, मैं बता रहा हूं उस पर ध्यान दीजिए, इकाई से कम होता है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए उन्नीस नंबर का प्रश्न है, उत्पादन फलन को व्यक्त करता है तो कैसे व्यक्त किया जाता है? क्यू एक्स बट F A B C D इस प्रकार से व्यक्त किया जाता है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्न ये क्वेश्चन शायद रिपीट हो रहा है क्या? उत्पत्ति का साधन नहीं है, रिपीट हुआ क्वेश्चन है बार बार। देखिए ये पहले शायद कुछ देर पहले था कि ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मुद्रा उत्पत्ति का साधन नहीं है बच्चों। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, परिवर्तनशील अनुपात का नियम संबंधित है, किससे संबंधित है? अल्पकाल से संबंधित है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए कितना नंबर, अब देखिए बाईस नंबर का प्रश्न, उत्पादन में वृद्धि के साथ कुल लागत और कुल स्थित लागत का अंतर क्या होता है? बढ़ता जाता है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए तेईस नंबर का आपका प्रश्न है, निम्न में से कौन सा फार्मूला आपका सही दिया हुआ है? तो यहाँ पे फार्मूला थोड़ा घुमा करके पूछा है, हमने आपको बताया था क्या टीसी इक्वल टू क्या होता है, T V C plus T F C होता है, क्या होता है कि नहीं होता है? तो वही टी वी सी को इधर ले आया तो T C minus T F C हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा, जो पढ़ाया वही आया हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्पादन की पांच इकाइयों से औसत स्थिर लागत बीस रुपया है, ठीक है। उत्पादन की पांच इकाइयों से औसत परिवर्तित लागत चालीस दिया हुआ है, तो आपका क्या हो जाएगा, पांच इकाइयों की औसत लागत क्या हो जाएगा, बीस और चालीस, बीस और चालीस कितना हो गया, साठ। तो ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। फार्मूला देखिए मैंने पढ़ाया हुआ था, क्या फार्मूला पढ़ाया था कि एवरेज कॉस्ट बराबर क्या पढ़ाए थे, ए, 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 ए सी बराबर क्या पढ़ाए थे, A F C, A F C plus A B C पढ़ाए थे, ठीक। तो ए एफ सी का वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है बीस और ए बी सी का वैल्यू कितना दिया हुआ है, चालीस दिया हुआ है, तो बीस चालीस कितना हो गया, साठ। तो एवरेज कॉस्ट का वही वैल्यू पूछ रहा था, तो साठ ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। सारा पढ़ाया हुआ है। फर्म के निम्नलिखित में से कौन सा सत्य पूरा होना अधिकतम, ये अधिकतम होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा M R equal to M C लाभ, ठीक है। तो M M C equal to M R को नीचे से काटना चाहिए, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक और दो, ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में क्या होता है, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में A R equal to M R होता है, A R equal to M R होता है, एवरेज रिवेन्यू मार्जिनल रिवेन्यू के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा बच्चों। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए अगला क्वेश्चन है, किस बाजार में ए आर वक्र एक्स अक्ष के समांतर होता है? तो किसमें? पूर्ण प्रतियोगिता में होता है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा बच्चों। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर का, फर्म की अंतिम संतुलन दशा में क्या होना चाहिए? एम आर इक्वल टू क्या होना, एम सी वक्र क्या होना चाहिए? एम आर को नीचे से काटना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर, आंसर होगा, ऑप्शन नंबर दो, ठीक है। उसके बाद देखिए वस्तु की पूर्ति निर्धारक घटक कौन सा है? तो ये सभी आपकी वस्तु की पूर्ति की घटक है बच्चों, निर्धारण करने की घटक है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा, इनमें से सभी। उसके बाद देखिए पूर्ति अपनी मांग स्वयं उत्पन्न करती है, यह कथन किसका है? यह कथन आपका जेबीसी का है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा बच्चों। उसके बाद देखिए, देखिए वहां पे इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई का इलास्टिसिटी दिया पे, मतलब पूर्ति का लोच जीरो का अर्थ क्या है? तो ये पूर्णतः बेलोचदार होता है। ऑप्शन नंबर ये आपका दो आपका करेक्ट आंसर होगा बच्चों, पूर्णतः बेलोचदार, ठीक है, इकतीस का। उसके बाद देखिए बत्तीस का प्रश्न है, देखिए ये बहुत अच्छा प्रश्न था, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फार्मूला पूछा है, किसका फार्मूला पूछा है? पूर्ति की लोच की सूत्र का फार्मूला पूछा है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए सारा पढ़ाया हुआ है, बाजार की क्या विशेषता है? तो ये सभी बाजार की विशेषता है, ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए चौंतीसवां प्रश्न है, पूर्ण प्रतियोगिता में क्या स्थिर रहता है? तो क्या स्थिर रहता है? ए आर भी स्थिर रहता है और एम आर भी स्थिर रहता है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा चौंतीस का, ठीक है। उसके बाद देखिए पैंतीसवां प्रश्न है आपका, कौन पूर्ण प्रतियोगिता की विशेषता नहीं है? तो ये विज्ञापन एवं विक्रय लागत, ये पूर्ण प्रतियोगिता की विशेषता नहीं है, ये अपूर्ण प्रतियोगिता की विशेषता है बच्चों। बाकी बात ये तीनों विशेषता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, श्रम की दो इकाई लगाने पर कुल उत्पादन कितना है? बाईस, तो एक इकाई पर दस है, तो सीमांत तक कितना हो जाएगा? बाईस में दस घटा देंगे बारह, ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद देखिए सैंतीसवां प्रश्न है, एक वित्त मंत्री वैसी वस्तुओं पर कर की दर में वृद्धि कर सकता है जिसकी मांग की लोच की कीमत क्या होगी? एक से कम होगा। ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर दो होगा, ऑप्शन एक से कम ऑप्शन नंबर दो होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए बहुत ही आसान प्रश्न है, मार्शल के अनुसार उपयोगिता की माप क्या होगी? यूटिल्स होगा, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए उनचालीसवां प्रश्न है, किसी वस्तु की पूर्ति की मात्रा और उसकी पूर्ति की बीच की, बीच की किस प्रकार संबंध पाया जाता है? तो ये डायरेक्ट संबंध पाया जाता है, जिस दाम बढ़ता है तो पूर्ति बढ़ता है, पूर्ति बढ़ता है दाम बढ़ता है, कि ठीक है ना, पूर्ति दाम बढ़ता है तो पूर्ति बढ़ता है, ठीक है, तो डायरेक्ट संबंध होगा। ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट। चालीसवां प्रश्न देखिए, किसी वस्तु की मानवीय आवश्यकता को संतुष्ट करने की क्षमता को क्या कहा जाता है? उपयोगिता कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। तो कमेंट करके बताइए बच्चों कि कि हम लोगों ने जो पढ़ा था, पढ़ाया था, रेगुलर बच्चे होंगे तो आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो कितना मार्क्स आपका आ रहा है, ठीक है, चालीस में से कितना मार्क्स आ रहा है और क्या मैंने पढ़ाया था तो वही वही आया है कि नहीं, कमेंट करके आप बताइएगा, ठीक है बच्चों। तो चालीस में कितना आ रहा है कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो को एडिटिंग में नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन पे डाउट है वो भी आपने कमेंट करिएगा, ठीक है। बहुत ही जल्दी में मैंने आंसर को तैयार किया हुआ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।